Hello everyone, आज है ट्वेंटी थर्ड मई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Suzlon Energy के बारे में। नौ रुपये का ये शेयर है, बीच में बड़ी उड़ान भरी ज़रूर थी, लेकिन बाद में हम सबने देखा कि यहाँ पर गिरावट ही आई है। लॉन्ग टर्म का अगर आप इसका ग्राफ देखोगे तो ऐसी तेज़ी हमें पहले भी देखने को मिली है, लेकिन हर बार वो तेज़ी जो है वो गिरावट में ही तब्दील हुई है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि नौ रुपये का सुजलॉन क्या वाकई में बड़ा शेयर बनने का दमखम रखता है या ये हर बार की तरह नीचे की तरफ टूटने ही वाला है। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो नौ रुपये का शेयर है सुजलॉन का, एक महीने में पंद्रह परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट है। टूटा था, बाउंस बैक किया, फिर टूटा, और इवन एक साल का भी अगर आप ग्राफ देखो तो सिक्सटी फाइव परसेंट का ग्रोथ ज़रूर है, लेकिन पिरामिड बनते नजर आए हैं। तेज़ी बनी, वापस टूट गया, थोड़ा सा कंसोलिडेट किया, बड़ी तेज़ी बनी, वापस टूट गया, कंसोलिडेट किया, तेज़ी बनी, वापस अब ये टूट रहा है। देखो सुजलॉन के शेयर में जो तेज़ी बनती हुई नज़र आई है उसकी एक सबसे बड़ी वजह है कि हाल फिलहाल में जो चर्चा हो रही है रिन्यूएबल एनर्जी की, उसकी वजह से एक बहुत बड़ी तेज़ी आपको देखने को मिली है। अब देखो आप लोग कहो कि अच्छा एक साल में इसने पैंसठ परसेंट का तो रिटर्न बनाकर दिया है, तो अगेन अगर आप इनके पीयर्स की कंपैरिजन करोगे, जैसे कि अदानी पावर से कंपेयर करोगे, टाटा पावर से कंपेयर करोगे, तो उन लोगों ने आपको सौ से डेढ़ सौ परसेंट का ग्रोथ दिया है। तो उसके सामने तो सुजलॉन का ये पैंसठ परसेंट का ग्रोथ उतना बड़ा नहीं है। लेकिन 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 देखो होता क्या है ना कि सुजलॉन ने भले ही पैंसठ परसेंट का रिटर्न आपको दिया है एक साल में, लेकिन इस कंपनियों के साथ, इन कंपनी के साथ एक रिस्क जुड़ा है कि भैया कभी भी ये टूट कर बर्बाद कर सकते हैं। जबकि जो बाकी कंपनियां, टाटा हो गया, अदानी हो गया, जो डेढ़ सौ परसेंट का ग्रोथ दे चुकी है एक साल में, वहां पे वो रिस्क नहीं है, उतना बड़ा रिस्क नहीं है जितना सुजलॉन में है। लेकिन अब लॉन्ग टर्म का ग्राफ देखोगे तो भैया नीचे की तरफ टूटा था, बाउंस बैक किया है, अब कितना बाउंस बैक करेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। कंपनी की बात करें तो कंपनी में बहुत ज़्यादा खबरें चल रही है इनके डेट रिफाइनेंसिंग को लेकर। देखिए सुजलॉन के ऊपर कर्जा तो बहुत सारा है, ठीक है, उस बात से इनकार नहीं कर सकते हम, कर्जा बहुत सारा है इनके ऊपर। अब कंपनी क्या कर रही है, डेट रिफाइनेंसिंग करने की कोशिश कर रही है और अपने इस कर्जे को से किसी ना किसी तरीके से छुटकारा पाने की कोशिश कर रही है। लेकिन जब तक छुटकारा नहीं मिलता तब तक भैया कुछ भी कहना यहाँ पर मुश्किल है। सुजलॉन के बारे में देखा जाए तो एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा बोली जाती है कि भैया ये वो कंपनी है जो विंड पावर का इस्तेमाल करती है, ये करती है, वो विंड टरबाइन वगैरह बनाती है। देखो डेफिनेटली बिजनेस है, ये बहुत बड़ा बिजनेस है, फ्यूचर भी है इसका, ठीक है।
लेकिन सुजलॉन इसमें मार्केट लीडर होगा ये कहना मुश्किल है। आने वाले दौर में, देखो मैं पहले भी कह चुका हूं, मैं अब भी कहूंगा, आने वाले दौर में तीन कंपनियां इस स्पेस में रूल करेगी रिन्यूएबल स्पेस में। पहला होगा टाटा ग्रुप, दूसरा होगा जो दूसरा होगा वो अदानी ग्रुप होगा, और तीसरा होगा मुकेश अंबानी का रिलायंस ग्रुप, जिसने अभी तक एंट्री भी नहीं करी है इस स्पेस में, लेकिन अनाउंसमेंट करी है कि भैया हम पैंसठ हज़ार से अस्सी हज़ार करोड़ रुपए लेकर आएंगे और यहाँ पे बड़ा निवेश करेंगे। उन्होंने अनाउंसमेंट करी है, जब एंट्री करेंगे तब पूरा बाजार हिलेगा ज़रूर। तब यहाँ पर बात करें तो मिड कैप शेयर है सुजलॉन, आठ हज़ार चार सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। यहाँ पर अगर सुजलॉन को लेकर देखा जाए तो सुजलॉन की अच्छी बात यह थी कि पिछले क्वार्टर में लंबे अरसे बाद कंपनी ने मुनाफा दिखाया था सैंतीस अड़तीस करोड़ का, ठीक है, प्रॉफिट दिखाया था, अच्छा प्रॉफिट था, शानदार प्रॉफिट था, और रेवेन्यू तो और बेहतर थे। जो रेवेन्यू इनके हज़ार करोड़ से भी कम हुआ करते थे वो सीधा एक हज़ार छह सौ करोड़ पर पहुंच गए। तो रेवेन्यू भी अच्छा था, प्रॉफिट भी अच्छा था। लेकिन जो चैलेंजेस होते हैं इस कंपनी के सामने वो ये है कि भैया इनका ग्रोथ जो है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर रहेगा कि नहीं। और सुजलॉन की बात करें तो सुजलॉन के नतीजे जो है मार्च क्वार्टर के वो बहुत जल्दी आने वाले हैं। दो दिन बाद इनके नतीजे आने वाले हैं सुजलॉन को लेकर, और जो रिजल्ट्स आएंगे वो आएंगे पच्चीस मई को। पच्चीस मई को रिजल्ट्स आने वाले हैं और नज़र रहेगी सुजलॉन के ऊपर कि भैया कैसे रिजल्ट्स आते हैं। अच्छे रिजल्ट्स डेफिनेटली अच्छे तरीके से ग्रोथ दिखाएंगे, बुरे रिजल्ट पटक के नीचे फेंक देंगे इसको। और कंपनी के ऊपर अब प्रेशर है कि भैया पिछले क्वार्टर में अड़तीस करोड़ का प्रॉफिट कमाया था, तो इस क्वार्टर में एटलीस्ट उससे ज़्यादा तो मुनाफा इनको कमाना पड़ेगा। अगर नहीं कमाते हैं, कम कमाते हैं, तो सेंटीमेंट मार्केट का जो है वो नेगेटिव आपको देखने को मिलता है। सुजलॉन के बारे में देखें तो according to money control user दस परसेंट लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ, बाकी हर कोई खरीदने की और खरीदारी करी है तो बने रहने की बात कर रहा है। रेवेन्यू इनके लगातार टूट रहे थे। आप देखो बारह हज़ार करोड़ के रेवेन्यू से फाइनेंशियल ट्वेंटी सेवनटीन में ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ये तीन हज़ार तीन सौ पैंतालीस करोड़ पर आ गए और ट्वेंटी ट्वेंटी टू में अब ये बढ़ेंगे। रीज़न क्वार्टरली पंद्रह सौ से सोलह सौ करोड़ का कंपनी रेवेन्यू कमा रही है। बात करें प्रॉफिट्स की तो कंपनी ने सौ करोड़ का मुनाफा ट्वेंटी ट्वेंटी वन में कमाया था। अब ट्वेंटी ट्वेंटी टू में कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा रहेगा वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अभी मार्च क्वार्टर के रिजल्ट्स बाकी है और देखा जाए तो इन्होंने प्रॉफिट कमाया था दिसंबर क्वार्टर में अड़तीस करोड़ का, लेकिन उससे पहले के क्वार्टर में कंपनी ने दस करोड़ का लॉस भी किया हुआ था। यहाँ पर अगर बात करें सुजलॉन को लेकर तो कंपनी लगातार बुरे दौर से गुजरी है। अब दो हज़ार इक्कीस में अच्छा दौर ज़रूर था, अब बाईस में क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। सुजलॉन में देखें तो भैया प्रमोटर लगातार बिकवाली कर रहे हैं और सबसे बुरी बात यह है कि प्रमोटर की ऑलमोस्ट सारी की सारी जो होल्डिंग है वो गिरवी पड़ी हुई है। यहाँ पर आप देखिए तो प्रमोटर के पास पंद्रह पॉइंट पचासी परसेंट की होल्डिंग है जो जून में सोलह पॉइंट पाँच दो परसेंट की थी। मतलब प्रमोटर लगातार हर क्वार्टर में देखो तो थोड़ी थोड़ी बिकवाली ही करते जा रहे हैं, बिकवाली हुई है प्रमोटर के द्वारा, और उनमें से भी गिरवी होल्डिंग तो भैया बहुत सारी है, ऑलमोस्ट सभी की सभी आप मान लो। Zero point zero five mutual fund के पास होल्डिंग है, eleven point six five percent domestic institution के पास है, seven point three eight percent की होल्डिंग है एफ I के पास। और देखा जाए तो ये भी लगातार बिकवाली ही कर रहे हैं, नौ परसेंट की होल्डिंग थी, कम हो गई सेवन पॉइंट थर्टी एट पर आ गई। डोमेस्टिक वालों की twelve point seven one percent की होल्डिंग थी, घट के eleven point six five percent पर आ गई। अब खरीद कौन रहा है? खरीद हम ही रहे हैं भाई साहब। आप देखिए twenty two point two eight percent की रिटेल इन्वेस्टर की होल्डिंग थी और अदर्स के पास thirty nine point four one. अब रिटेल इन्वेस्टर ने बहुत ज़्यादा खरीदारी करी है, बाईस से अट्ठाईस पर आ चुके हैं वो लोग, ठीक है, और अदर्स ने बिकवाली करी है। तो देखा जाए तो भैया हर कोई बेच रहा है, हर कोई, बस रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पर खरीद रहा है। देखो मैं सुजलॉन का उतना बड़ा फ़ैन नहीं हूँ, मैं यही कहूँगा कि सुजलॉन को मैं अपने पोर्टफोलियो में शामिल नहीं करूँगा क्योंकि मेरे पास अल्टरनेटिव है, बहुत अच्छी कंपनियां हैं जो पैसा बना सककर दे सकती है इस फील्ड में। और सुजलॉन जैसी कंपनी जहां पर रिस्क बहुत ज़्यादा है, रिवॉर्ड एक्चुअली में नौ रुपये के प्राइस पे कम है। अगर ये प्राइस चार पाँच रुपये होता, छः रुपये के आसपास होगा तो शायद रिवॉर्ड अच्छा होता, लेकिन अभी जो प्राइस है वो मुझे ज़्यादा लग रहा है। अब काफ़ी लोग कहेंगे कि भूल जाओ पाँच रुपये छः रुपये कभी नहीं जाएगा, ये तो यहाँ से दस बीस जाएगा। ठीक है भैया, ना ही जाए, क्या ही फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। ऐसा तो ज़रूरी नहीं कि सुजलॉन में सुजलॉन में ख़रीदारी नहीं करोगे तो मार्केट में पैसा नहीं बनेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अच्छी कंपनियों में ख़रीदारी करो, उन कंपनियों में करो जो मार्केट लीडर है। आप खुद सोचिए कि आपको लगता है कि सुजलॉन जैसी कंपनी अदानी, टाटा और अंबानी के सामने टिक सकती है, तो आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए ख़रीदारी कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं टिक सकती तो अपने हिसाब से फैसला यहाँ पर ले सकते हो। मैं अभी के लिए अवॉइड करूँगा तब तक जब तक यहाँ पर कोई अच्छी खबर नहीं निकल कर आती है, ठीक है। कंपनी लगातार अच्छे रेवेन्यू अगर नहीं दिखाएगी तब तक मैं यहाँ पर हाथ नहीं डालूंगा। लेकिन हाँ, अगर कंपनी में टर्न अराउंड जैसी सिचुएशन देखने को मिलती है, अगर कंपनी अच्छे रिपोर्ट दिखाना शुरू करती है, तब डेफिनेटली इसको कंसिडर दोबारा किया जा सकता है बाइंग के लिए, लेकिन अभी के लिए नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Suzlon Energy के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.